नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है मेरे चैनल में। आज की वार्ता फोकस्ड है पॉप संगीत की दुनिया का बेताज बादशाह माइकल जैक्सन की कुंडली विश्लेषण। ऐसा क्या ज्योतिषीय योग एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशन माइकल जैक्सन की कुंडली में था कि उसने पूरे दुनिया को नचा दिया और उसने जो डांसिंग स्टेप्स स्टाइल जो उसने डिस्कवर किया था वो आज तक ने कोई नहीं कर पाया। लाखों करोड़ों लोगों के दिल में रहने वाला माइकल जैक्सन का जन्म 29 अगस्त 1958 में गैरी इंडियाना में हुआ था। उनके नौ भाई और बहनें थे। उनके पिताजी उन्हें बिग नोज के नाम से कॉल किया करते थे। पाँच वर्ष की आयु में माइकल जैक्सन ग्रहों के योग के कारण पॉप की दुनिया में प्रवेश लिया, जिसको नाम दिया गया जैक्सन फाइव। शुरू में तो कहते हैं कि वे बैंड चलाते थे, धीरे-धीरे माइकल जैक्सन लोगों के आकर्षण का एक बहुत बड़ा केंद्र बन गया। इसके पीछे उनके देवगुरु बृहस्पति और शुक्र का आशीर्वाद बहुतियात में माइकल जैक्सन के ऊपर था। उनका बैंड बहुत पॉपुलर हो गया, इतना पॉपुलर हो गया कि लोगों में छा गया। 1969 में जब उनकी एज 11 वर्ष की थी, पहला एल्बम उन्होंने रिलीज़ किया जिसका नाम था आई वांट यू बैक. इसके बाद माइकल जैक्सन ने मुड़ के और नहीं देखा। इस एल्बम ने उन्हें बहुत पॉपुलैरिटी दिया और माइकल जैक्सन नंबर वन हो गए। इसके बाद व्यूअर्स, माइकल जैक्सन ग्रुप ने कई hit album like ABC, the love you save, I will be there जैसे रिलीज किया और एक के बाद एक मुकाम उन्होंने और उनके ग्रुप ने हासिल किया। 1976 में माइकल जैक्सन ने रिलीज़ किया अपना solo album disco classic of the wall. ये एल्बम रिकॉर्ड सेल एक करोड़ कॉपीज़ की हुई। उसके बाद तो माइकल जैक्सन एक के बाद एक मुकाम को हासिल करने लगे। वर्ष 1992 में उनका एल्बम थ्रिलर ने हिस्ट्री क्रिएट किया। माइकल जैक्सन ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि किस प्रकार popmusic की अगर मार्केटिंग की जाए तो कितना बड़ा नाम और बिजनेस क्रिएट किया जा सकता है।
माइकल जैक्सन आज भी लोगों के दिलों में छाए हुए हैं और हमेशा ही रहेंगे। 1987 में व्यूअर्स जैक्सन ने प्लास्टिक सर्जरी कराया अपने चेहरे का और एक और एल्बम रिलीज़ किया बैंड, और कहते हैं कि तीन करोड़ से भी ज़्यादा कॉपीज़ उनकी एल्बम की बिक गई। इसके सक्सेस के बाद उन्होंने सोलो टूर शुरू किया। सात शोज़ में जैक्सन ने वेम्बली ऑफ लंदन चार्ल्स में भी प्रेजेंट हुए। माइकल जैक्सन ने अपना ऑटोबायोग्राफी भी लिखा, जिसमें उन्होंने डिस्क्लोज किया कि वो दुनिया के सबसे एकांत व्यक्ति हैं। उन्होंने अपनी मूवी वॉकर फिल्म भी रिलीज किया। 1974 में उनका विवाह हुआ लीजा मैरी प्रिस्ले के साथ, बट कुछ समय के बाद 19 महीने के बाद अलगाव हो गया। 1997 में उन्होंने rock and फे रोल ऑफ फेम मिला। इसी साल उनका दोबारा विवाह हुआ एक नर्स के साथ डेबी रो, और वे दो बच्चों के पिता बने। 1999 में उनको फिर से अलगाव से जाना पड़ा डेबी के साथ भी। इस दौरान उनकी पर्सनल लाइफ कई कंट्रोवर्सी से गुजरी। माइकल जैक्सन एक बहुत बड़ा नाम है संगीत में। आज भी जब भी पॉप हम कहते हैं, हम माइकल जैक्सन का नाम लेते हैं। आप उनकी कुंडली में शुक्र, बृहस्पति, लाभ स्थान, आयुष, भाग्य स्थान का रोल आप अपने खुद स्वयं देखकर एनालाइज कर सकते हैं। माइकल जैक्सन आज भी बहुत याद किए जाते हैं। आइए व्यूअर्स जानते हैं कि ऐसा क्या ज्योतिषीय योग रहा था जिसके कारण माइकल जैक्सन को इतनी सफलताएं मिली। व्यूअर्स आइए जानते हैं पॉप संगीत की दुनिया का बेताज बादशाह माइकल जैक्सन की कुंडली में ऐसा क्या ज्योतिषीय योग था ग्रहों का जिसने उसे इतना पॉपुलर बना दिया। लाखों करोड़ों लोग दुनिया भर में उसके फैन रहे। आज भी माइकल जैक्सन का नाम लेते ही लोग उसके प्रति बहुत आकर्षित हो जाते हैं।
मैं बता दूं व्यूअर्स, माइकल जैक्सन की कुंडली में कन्या लग्न था। कन्या लग्न में राहु विराजमान था और चंद्र लग्न में कुंभ राशि थी। बृहस्पति माइकल जैक्सन का तुला राशि में था, शनि वृश्चिक राशि में, केतु मीन राशि में, मंगल अपने ही भाव में मेष राशि में था, शुक्र कर्क में, बुध और सूर्य ग्रह सिंह राशि में था। ये था पॉप संगीत के बेताज बादशाह माइकल जैक्सन की कुंडली की ग्रहों की स्थिति। माइकल जैक्सन एक ऐसा नाम, एक ऐसा विरासत छोड़ गए हैं जिसको रिप्लेस कर पाना बहुत मुश्किल है। जिस प्रकार का उनका नृत्य था, संगीत था, उसको कंपेयर करने वाला आज तक तो नहीं आया है और मैं समझता हूँ आने वाले बहुत लंबे समय तक आ पाना बहुत मुश्किल है। व्यूअर्स, यदि हम उनकी कुंडली को देखें, माइकल जैक्सन की कुंडली में चौथे भाव के स्वामी और सातवें भाव के स्वामी बृहस्पति उनके दूसरे भाव में विराजमान था। दूसरे भाव में विराजमान होकर उनके दसवें भाव यानी कि कर्म स्थान को दृष्टि दे रहा था, जिसने माइकल जैक्सन को बहुत नाम, प्रसिद्धि, फेम इस संसार में म्यूजिक की दुनिया में दिया। शुक्र उनका बहुत बलवान था। शुक्र उस भाव का स्वामी था जिस भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान थे और शुक्र उनके ग्यारहवें भाव में विराजमान था।
उनके चौथे भाव जो कि जनमानस से संबंध रखता है, जिसे हाउस ऑफ पब्लिक कहते हैं, चौथे भाव का स्वामी बृहस्पति दृष्टि दे रहा था, पंचम दृष्टि उनके आय भाव के स्वामी चंद्रमा को कुंभ राशि में, और उनका मंगल जो आठवें भाव में स्वगृही है मेष राशि में, उसको भी बृहस्पति अपने दृष्टि से एक राजयोग का निर्माण कर रहा था। आठवां भाव हिडन टैलेंट, मेटलिज्म, लॉजिक का भी होता है। ये एनालिसिस बताती है देवगुरु बृहस्पति यानी कि जुपिटर प्लानेट ने माइकल जैक्सन के जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया और बहुत नेम और फेम उनको देने में आशीर्वाद प्रदान, प्रदान किया। बृहस्पति का फेवर उनको 5 वर्ष की आयु से ही मिलना शुरू हो गया और 21 वर्ष तक बहुत ऑस्पिशियस, शुभ, मंगलकारी माइकल जैक्सन के लिए रहा और उन्हें बहुत पॉपुलैरिटी, सक्सेस, वेल्थ जीवन में बृहस्पति के कारण उनको मिला। बृहस्पति का धन भाव में होना एक बहुत बड़ा राजयोग है। धन भाव से बृहस्पति, जैसा मैंने कहा, पंचम दृष्टि से 11वें लाभ स्थान के मालिक चंद्रमा को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से मंगल को दृष्टि दे रहा है। तो ये बहुत बड़ा राजयोग है जिसने उनको इतना फेम और पॉपुलैरिटी दिया। मैं यही कहूँगा कि ऑस्पिशियस इंपैक्ट यानी बहुत शुभ प्रभाव दूसरे भाव के स्वामी, नवम भाव के स्वामी, आयेश यानी कि 11वें भाव के स्वामी और बृहस्पति ने उन्हें अनलिमिटेड वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी दिया था। बिना बृहस्पति के आशीर्वाद के धन, संपत्ति, पैसा आ ही नहीं सकता। बृहस्पति का बहुत आशीर्वाद उनकी कुंडली में देखा जा सकता है। जैसा कि आप स्वयं कुंडली को देख सकते हैं, जो मैं वर्णन कर रहा हूं, कुंडली आपके सामने ही है। व्यूअर्स, यदि आप उनकी कुंडली को देखें तो पाएंगे कि बृहस्पति उनके स्पीच यानी कि वाणी के घर में, जो कि शुक्र का भी भाव है, में विराजमान है, जिसके कारण शुक्र का प्रभाव, बृहस्पति का आशीर्वाद ने उन्हें म्यूजिक के फील्ड में बेताज बादशाह बना दिया। इसके साथ साथ केंद्र पोजीशन बृहस्पति की है और केंद्र में जब ग्रह होता है तो बहुत बलवान हो जाता है और बृहस्पति और शुक्र में आपस में संबंध है। आप देख सकते हैं बृहस्पति और शुक्र के अंदर जो संबंध है, शुक्र दूसरे भाव का मालिक ग्यारहवें भाव में बैठा है, ग्यारहवें भाव का मालिक छठे भाव में बैठा है कुंभ राशि में, जिस पर बृहस्पति पंचम दृष्टि दे रहा है, यानी कि दूसरा भाव धन भाव और ग्यारहवां भाव हाउस ऑफ गेन लाभ स्थान में बहुत घनिष्ठ संबंध माइकल जैक्सन की कुंडली में देखा जा सकता है। आप स्वयं कुंडली में देख सकते हैं। यही कारण था जिसने उन्हें बहुत नेम, फेम, पैसा बहुत कम उम्र से ही देना शुरू किया। ये बहुत पूर्व जन्म के पुण्य का फल है कि कोई बालक बचपन से ही इतना पैसा, नाम, शोहरत उसको मिलना शुरू हो जाता है। ये उसके कर्मों का फल है। जब शनि की महादशा चली, शनि जो कि उनके तीसरे भाव में मंगल के भाव में बैठा है और मंगल आठवें भाव में उच्च का है और मंगल शनि को देख रहा है, जिसके कारण ज्योतिषीय दृष्टिकोण से शनि और मंगल के प्रभाव के कारण वे बहुत हार्ड वर्किंग, मेहनती हो गए। शनि उनके इनकम भाव से भी कनेक्टेड है, जिसके कारण उनको पैसे का बहुत बड़ा आगमन रहा। 1982 में थ्रिलर रिलीज हुई थी। उस समय ट्रांजिट में एग्जॉल्टेड उच्च का शनि था, जो उनके धन भाव से हाउस ऑफ वेल्थ से गोचर कर रहा था। बृहस्पति का भी बड़ा शुभ प्रभाव गोचर में था, जिसके कारण उनको बहुत बड़ा success, big financial gain, glory, नाम, पैसा थ्रिलर के कारण मिला।
नवंबर 1982 में इसके अलावा भी उनके सारे प्लानिट जैसे सूर्य, शुक्र, बुध, बृहस्पति, शनि, ये सारे उनके वेल्थ हाउस, पैसे के घर में गोचर कर रहे थे, जिसके कारण उनका थ्रिलर जो उनका एल्बम था उसने हिस्ट्री क्रिएट किया और यहाँ से उनकी सक्सेस स्टोरी बहुत लंबी दूर की शुरू हुई। मंगल का आठवें घर में होना, शनि का तीसरे भाव में होना, राहु का लग्न में होना, इस सबने माइकल को बहुत एम्बिशियस बना दिया और बहुत ऑस्पिशियस शुभ पोजीशनिंग, मंगलकारी पोजीशनिंग बृहस्पति का होना, चंद्रमा, शुक्र, सूर्य, बुध का होना ने उनको बहुत प्रतिभा संपन्न टैलेंटेड आर्टिस्ट बना दिया और महालक्ष्मी योग, अनाप शनाप धन संपत्ति का आशीर्वाद माँ लक्ष्मी ने प्रदान किया और बहुत तीव्र गति से सक्सेस और पॉपुलैरिटी प्रदान किया। आप स्वयं कुंडली आपके सामने देख सकते हैं। आप में से भी किसी का यदि कुंडली में इस प्रकार के योग हैं तो निश्चित मान के चलिए कि आपके जीवन में बहुत बड़ा चेंज निश्चित है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार व्यूअर्स, अगर दसवें भाव का स्वामी बारहवें भाव में अच्छे पोजीशन, शुभ पोजीशन स्थिति में होता है और उसको शुभ ग्रह दृष्टि देते हैं तो ये बहुत ऑस्पिशियस शुभ मंगलकारी माना जाता है। ये house of wealth, house of income, house of professional results, अगर इनकी कनेक्शन रहता है इन भावों का, पैसे का, इनकम का, नौकरी का, तो बहुत ज़्यादा सक्सेस पब्लिक करियर के अंदर बहुत नाम, प्रसिद्धि एकदम से मिलता है, जो कि माइकल जैक्सन की कुंडली में आप देख सकते हैं। राहु का लग्न में होना एक सबसे बड़ा कारण था जिसने उनके मेंटल पोजीशन को एडवर्सली इफेक्ट किया, यानी कि उनके राहु का लग्न में होना इसने उनके मानसिक स्थिति को बहुत भारी मात्रा में प्रभावित किया था। वे अपने निर्णय को बहुत जल्दी बदलते थे। राहु का स्वभाव ही व्यूअर्स ऐसा है। राहु बुध के घर में, जो कि कन्या राशि का भाव है, और कन्या राशि का, का जो गुरु होता है वो बृहस्पति है, वो बुध है, और बुध का बारहवें भाव में होना सूर्य के साथ, ये भी एक राज योग है, बुधादित्य योग।
ये व्यक्ति को कुछ नया करने का एक बहुत बड़ी तीव्र इच्छा प्रदान करता है। राहु का कन्या राशि में होना व्यक्ति को बहुत ज़्यादा विश्लेषण करने की शक्ति और जिद्दी स्वभाव का बनाता है और कई बार ये व्यक्ति को बहुत इसेंट्रिक, पागलपन जैसा व्यवहार भी करवाता है। ये राहु ही था जिसने jackson को अजीबो-गरीब डांसिंग स्टेप करवाया और कई बार उन्हें गलत निर्णय भी लिए, जिसका सबसे बड़ा कारक राहु था। राहु ही सबसे बड़ा कारक था जिसके कारण उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी भी कराई थी अपनी फेस की, जिसने उनके शरीर को बहुत नुकसान भी पहुंचाया था, ऐसा कहते हैं, जिससे हार्मोनल सिस्टम डिस्टर्ब हुआ, शरीर डिस्टर्ब हुआ। कहते हैं कि उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी तेरह बार करवाया था। राहु का ये नेचर है कि ये पागलपन करवाता है और वो भी आपके प्रथम भाव में, जो आपकी पर्सनैलिटी का भाव है, आप स्वयं कुंडली को देख सकते हैं। सूर्य और बुध के बारहवें भाव में, चंद्रमा का छठे भाव में, मंगल का आठवें भाव में, राहु का लग्न में होना कैरियर में बहुत सक्सेस, नेम, पैसा, शोहरत के लिए अच्छा रहा, लेकिन हेल्थ के लिए और आयु के लिए ये बहुत ख़राब रहा। उनको काफ़ी भारी मात्रा में स्किन डिजीज़, चर्म रोग से जाना पड़ा था। आठवें भाव में मंगल का होना एक सबसे बड़ा कारण था जिसने उनको लीगल प्रॉब्लम्स, कानूनी दावपेच में इन्वॉल्व कर दिया था। जबकि बृहस्पति के शुभ प्रभाव से हमेशा परेशानियों से उनको बृहस्पति ने निकाला। माइकल जैक्सन की कुंडली में व्यूअर्स सारे शुभ ग्रह आठवें, दूसरे, छठे और बारहवें भाव में विराजमान है और जितने उनके पाप ग्रह हैं वो केंद्र में विराजमान है और ये उनकी आयु के बारे में बताते हैं। जैसे शनि पर पापग्रह मंगल का दृष्टि है, इन सब चीज़ों के कारण उनकी आयु कम हो गई। और जब उनकी बुध की महादशा चल रही थी और राहु की अंतर्दशा और मंगल उनके आठवें भाव से, आयु के भाव से गोचर कर रहा था, तब उनको संसार त्यागना पड़ा। व्यूअर्स, ये था एक महान कलाकार, एक गायक, एक डांसर, जिसने दुनिया के पर्दे में आकर सबका मन मोह लिया। आज भी माइकल जैक्सन का नाम लेने से वर्ल्ड ओवर लोग उनके भक्त हैं और उनको भूलना नहीं चाहेंगे। पॉप की दुनिया में एक नया इतिहास लिखने वाला माइकल जैक्सन हमेशा हमेशा याद किया जाएगा। यदि आपके कुंडली में ऐसा योग है तो निश्चित रूप से याद रखिएगा, आप आने वाले कल के माइकल जैक्सन हो। धन्यवाद व्यूअर्स, एक और नया वार्ता कुंडली विश्लेषण लेकर प्रस्तुत होऊंगा। धन्यवाद, बाय।